गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं नीतीश सर आप लोगों के लिए इस कोरोना मौसम के तहत ऑनलाइन पढ़ाई की सुविधा लेके आया हूँ, जिसके तहत हम आपके लिए भौतिक विज्ञान के फर्स्ट पेपर के पहले चैप्टर की बात कर रहा हूँ। इसमें हम आपको चैप्टर संबंधित बहुत सारी बात बताएँगे और उससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न जैसे न्यूमेरिकल इत्यादि, डेरिवेशन इत्यादि आपको सॉल्व कराएँगे। इसके बाद जो भी आपकी समस्याएँ रह जाएँगी उनको आप मैसेज के ज़रिए हमसे पूछ सकते हैं। आपकी जो भी समस्याएँ होंगी उनको हम अपने अगले वीडियो में सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को ध्यान से देखें। इसमें जो भी हम आपको पढ़ाएँगे उससे संबंधित इस वीडियो के नीचे आपसे एक पीडीएफ के माध्यम से प्रश्न पूछे जाएँगे, जिनको आप सॉल्व करके हमें व्हाट्सएप के ज़रिए या किसी भी इमेज के ज़रिए हमें दिखाएँगे। जो भी आपकी समस्या होंगी उनको हम अगले वीडियो में सॉल्व करते रहेंगे। यह ये अपना पहला वीडियो है। हमें लग, हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि आप भी सही होंगे, हम भी सही हैं इस कोरोना मौसम के बारे में। चलो जाते हैं, पहला वीडियो सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला चैप्टर है जिसका नाम है कूलाम का नियम तथा वैद्युत क्षेत्र। इस चैप्टर का नाम है। इस चैप्टर में कूलाम के नियम को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम बात करते हैं वैद्युत क्षेत्र की। वैद्युत क्षेत्र से भी पहले हम बात करते हैं, वैद्युत क्षेत्र से संबंधित बात समझने से पहले हम बात करते हैं आवेश की। आवेश क्या होता है? तो आवेश से संबंधित जब हमें जानकारी होगी तब हम वैद्युत क्षेत्र के बारे में जान पाएँगे, और जब वैद्युत क्षेत्र वगैरह जानेंगे तब कूलाम का नियम। तो आइए हम वैद्युत आवेश के बारे में जानते हैं। वैद्युत आवेश जो होता है भाइयों, उसे हम इंग्लिश में चार्ज कहते हैं। वैद्युत आवेश का मतलब होता है किसी वस्तु पर उपस्थित आवेश उस वस्तु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है। अर्थात हम सिंपल भाषा में बोलें तो हम ये कह सकते हैं, कोई वस्तु है उस पर जो आवेश उपस्थित होता है वो उस वस्तु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करता है। यदि कोई वस्तु बड़ी है, अर्थात बड़ी वस्तु होने के कारण उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या यदि ज़्यादा है तो उस पर आवेश की मात्रा अधिक होगी, और यदि उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम है तो उसमें आवेश की मात्रा कम होगी।
अर्थात हम ये कह सकते हैं कि जो वैद्युत आवेश होता है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करता है। अर्थात इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक होगी तो आवेश अधिक होगा, इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम होगी तो आवेश कम होगा। चलो आ, इसको हम थोड़ा और सही तरह समझने के लिए हम आपको एक फिगर के माध्यम से समझाते हैं। थोड़ा सा हम ऑप्शन खोल लें, थोड़ा कलर सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आपको हम एक फिगर ड्रॉ करके दिखाते हैं। ओके कर दिया। इसके बाद हम आपको आइए इधर देखते हैं। थोड़ा सा आ, थोड़ा टाइम लग रहा है ज़रा सा, हम पेन से सेलेक्ट कर लें, ऑप्शन खुल जाए सही से। इसके बाद आपको मैं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं यहाँ से कि जो वैद्युत आवेश के बारे में, वैद्युत आवेश जैसे हम हमने आपकी दो कोई से भी दो फिगर ले लो, मान मान लो कोई से भी दो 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 फिगर हमने ले लिए, एक छोटा और एक बड़ा, कोई से भी दो फिगर ले लिया। तो एक छोटा फिगर था, एक बड़ा फिगर था। तो ये छोटा फिगर होगा, जो छोटा फिगर होगा उसमें उसमें इलेक्ट्रॉनिक संख्या कम होगी, और जो बड़ा फिगर होगा उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होगी। जैसे कि आपके इस स्क्रीन पर दो फिगर आपको दिख रहे होंगे, एक आपका रेड कलर से बना हुआ है और एक आपका येलो कलर से बना हुआ है। तो जो येलो कलर का है ये थोड़ा सा बॉक्स है, सर्कल अर्थात गोले टाइप का है, और ये जो रेड कलर से बना है ये आपके चतुर्भुज के टाइप का है। अर्थात गोले जो आपका पीले अर्थात येलो कलर से बना हुआ जो बॉक्स है इसका आकार थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, अर्थात इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होगी। किससे ज़्यादा होगी? जो आपका इधर राइट साइड जो रेड कलर से बॉक्स बना है उसकी अपेक्षा इस येलो वाले बॉक्स में इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होगी, और इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होने से इस पर आवेश की मात्रा ज़्यादा होगी। और इधर जो रेड बना, रेड वाला बना है बॉक्स, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम होगी, अर्थात इलेक्ट्रॉनिक संख्या कम होने से इस पर आवेश की मात्रा कम होगी। अतः हम कह सकते हैं, अब हम सिंपल भाषा में कह सकते हैं, जो आवेश होता है दो बातों पर निर्भर करता है। यदि इलेक्ट्रॉन संख्या अधिक है तो आवेश अधिक होगा, इलेक्ट्रॉन संख्या कम है तो आवेश कम होगा। इस आवेश के बारे में थोड़ा और आगे जानते हैं। आइए नई स्लाइड की तरफ चलते हैं। आवेश जो होते हैं देर आर टू टाइप्स, अर्थात ये दो प्रकार के होते हैं। आवेश जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक, नंबर एक धनात्मक आवेश यानी पॉजिटिव आवेश, नंबर दो ऋणात्मक आवेश या निगेटिव चार्ज। ऋणात्मक आवेश या निगेटिव चार्ज। तो आवेश आपके दो प्रकार के होते हैं। परिभाषा के अनुसार आपकी जो मैंने परिभाषा बताई उसके अनुसार मुझे पता है जो आवेश होता है उसे हम स्मॉल क्यू से प्रदर्शित डिनोटेट करते हैं। तो आवेश जो होता है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात इलेक्ट्रॉन संख्या बढ़ेगी तो आवेश बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन संख्या घटेगी तो आवेश घटेगा। जब कोई चीज़ किसी के बढ़ने से कोई दूसरी चीज़ बढ़ती है और किसी के घटने से कोई दूसरी चीज़ घटती है तो हम ये कह सकते हैं वो वो दोनों राशि एक दूसरे के अनुक्रमानुपाती होती हैं। हमने मान लिया, माना किसी वस्तु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है, माना इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन है, तो उस वस्तु पर जो आवेश होगा वो होगा क्यू अनुक्रमानुपाती एन, जहाँ एन क्या है, उस वस्तु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, और स्मॉल क्यू क्या है, वस्तु पर उपस्थित आवेश। थोड़ा आगे चलते हैं नई स्लाइड की ओर। अतः हम ये कह सकते हैं क्यू बराबर एन ई, जब अनुक्रमानुपातिक चिन्ह हटाएँगे तो कोई ना कोई कांस्टेंट लगाएँगे। तो इस जो अनुक्रमानुपाती का चिन्ह जो आपको लग रहा है इसको मैंने हटाया, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट लगा दिया, इसका नाम है ई, जहाँ ई इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश होता है, ये एक नियतांक की तरह कार्य करता है, अर्थात इसका मान निर्धारित होता है। ठीक है, तो यहाँ से आवेश से जो हमारा यहाँ से क्वांटम सिद्धांत जो बनता है, यहाँ से हमारा जो सिंपल भाषा में बोल लैंग्वेज बोलें तो यहाँ से हमारा जो फार्मूला बन गया वो बन गया क्यू बराबर एन ई, जहाँ ई जहाँ ई इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश है, इसका मान निर्धारित रहता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और उस पर जो सॉरी ई अपॉन एम अर्थात इलेक्ट्रॉन के आवेश और द्रव्यमान का अनुपात बराबर। चलो इसके बारे में थोड़ा आगे देखते हैं। तो अभी जो हमने पिछली स्लाइड में बात की थी इलेक्ट्रॉन का आवेश, जिसका मान होता है स्मॉल ई बराबर एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। आपको पता होगा इलेक्ट्रॉन जो होता है उसका उस पर आवेश होता है एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। इसमें आवेश जो होता है बेटा वो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों पर सेम आवेश होता है, अंतर इतना होता है इलेक्ट्रॉन पर होता है ऋणात्मक आवेश और प्रोटॉन पर होता है धनात्मक आवेश, इसलिए इलेक्ट्रॉन पहले माइनस का चिन्ह लगाते हैं। आगे चलते हैं, दूसरा जो आवेश है, अब हम इन दोनों आवेशों के बारे में बात करते हैं। तो आप अगला आप सबसे पहला जो आवेश था आपका धनात्मक आवेश यानी पॉजिटिव आवेश, इसके बारे में थोड़ा हम समझते हैं। इसका मतलब है जब किसी वस्तु पर धनात्मक आवेश होता है तो उसका अर्थ है कि उस वस्तु से उतने ही इलेक्ट्रॉन निकलते हैं जितने कि उस पर आवेश उपस्थित है। अभी हाल हमने को पिछली स्लाइड में आपको हम आपको हमने बताया था कि जो आवेश होता है वो उस वस्तु पर उपस्थित आवेश की मात्रा पर निर्भर करता है, अर्थात इसको हम थोड़ा सा फिगर के माध्यम से आपको समझाते हैं। अभी समझाया था, फिर समझ लो थोड़ा सा।
ऐसे मान लो, जैसे हमने मान लिया कि ये मेरे पास एक वस्तु है, ये हमने एक ड्रॉ की छोटी सी, ये हमने एक छोटा सा फिगर ड्रॉ किया, ठीक है, ये फिगर ड्रॉ किया और एक हमने इसके बगल में दो दो फिगर ड्रॉ किए। तो दोनों फिगर को देख करके आपको लग रहा होगा ये जो आपका लेफ्ट साइड फिगर बना है ये आपका छोटा फिगर है और जो राइट साइड फिगर बना है ये आपका थोड़ा सा बड़ा फिगर है, अर्थात बड़े छोटे से तो मैं कोई मतलब नहीं, सिर्फ मेरी छोटी सी बात समझो। ये जो इधर लेफ्ट साइड का फिगर है, मान लो इस फिगर से, इस वस्तु से दो इलेक्ट्रॉन निकल कर इधर जो राइट साइड वस्तु है उस वस्तु पर चले गए, अर्थात जिस वस्तु, अर्थात इधर लेफ्ट साइड की वस्तु से दो इलेक्ट्रॉन निकल कर राइट साइड की तरफ चले गए, जो हमने येलो से ये तीर से आपको दिखाया है। तो दो इलेक्ट्रॉन जब निकल कर इस वस्तु से दूसरी वस्तु पर चले गए तो जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल गए उस पर आवेश कैसा आएगा, धनात्मक आवेश। और जिस वस्तु पर इलेक्ट्रॉन पहुँच गए उस पर कैसा आवेश आएगा, ऋणात्मक आवेश। ये आप लोगों ने केमिस्ट्री में छोटी क्लासों में पढ़ रखा होगा। तो उस पर आ, उस पर कितना आ गया, ऋणात्मक आवेश। अतः हम कह सकते हैं कि कोई वस्तु अर्थात किसी वस्तु से जितने इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उस वस्तु पर उतना आता है धनात्मक आवेश, और जिस वस्तु पर जितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं अर्थात पहुँचते हैं उस पर उतना आता है ऋणात्मक आवेश। ठीक है, तो इस धनात्मक आवेश को और अच्छी तरह समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। आइए एग्जाम्पल समझते हैं। एक एग्जाम्पल जो है वो आपका है, यदि किसी वस्तु से दो इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं तो उस पर कितना आवेश उपस्थित होगा और आवेश की प्रकृति बताओ। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि कोई वस्तु है बेटा, उसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, दो इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद उस पर आवेश कितना होगा और आवेश की जो प्रकृति होगी वो कैसी होगी। प्रकृति का मतलब क्या है, वही आपको दो बातें, दो में से एक बात पता नहीं आपको, या तो आप आवेश की प्रकृति धनात्मक होगी या आवेश की प्रकृति ऋणात्मक होगी। चलिए आइए पहुँचते हैं नई स्लाइड की तरफ। तो सबसे पहले नई स्लाइड की तरफ सबसे पहले हम देखते हैं। नई स्लाइड में सबसे पहले हम आवेश की बात कर रहे थे, तो आवेश का एग्जाम्पल की तरह से हम समझते हैं। हमने मान लिया, माना मेरे पास कोई वस्तु है, जो वस्तु है ए, ठीक बेटा, ए वस्तु है, ए वस्तु से, ए वस्तु से आगे की तरफ हमने जो दिखाए हैं इसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, अर्थात जो बनेगा ए बराबर ए की पावर टू धनायन, अर्थात ए की पावर टू धनायन का मतलब ये होगा, पीछे थोड़ा सा देखो हमने बताया था पीछे दो इलेक्ट्रॉन है, वही आपका यहाँ आया है, तो ए की पावर टू धन अर्थात इसमें से दो इलेक्ट्रॉन जब निकल गए, इस पर दो धन का आया तो प्लस टू ही लिखना पड़ेगा, जहाँ ई क्या है, इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश है, जैसा कि हमने आपको पीछे समझा रखा है। तो यहाँ से हमारा फॉर्मूला बन गया ए बराबर एक, सॉरी रिएक्शन सी बन गई, ए बराबर ए की पावर टू धनायन प्लस टू ई, जहाँ ई इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश है। ठीक है, अब हम आवेश की मात्रा निकालते हैं, तो हमें आवेश निकालना, फॉर्मूला याद है हमें, तो आवेश होता है आवेश स्मॉल क्यू बराबर एन ई, एन का मतलब होता है कितने इलेक्ट्रॉन, तो इसमें से कितने इलेक्ट्रॉन निकल गए, वो निकल गए दो इस पर। और आपको पता है स्मॉल ई का जो मान होता है वो एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है।
तो हमने दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम जो इस पर आवेश होता है, हमने दोनों का आपस में कर दिया क्या, गुणा कर दिया। तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस रख दिया, वहाँ पॉइंट पॉइंट एक पॉइंट था, उस पॉइंट की जगह पॉइंट लगा दिया, तो हो गया तीन दशमलव दो। अब चल थोड़ा सा और आगे देखते हैं, हम तो आपको थोड़ा सा मार्कर के माध्यम समझाते हैं। इसी मान लो इसमें से कितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे बेटा, दो। जब इसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकल रहे तो यहाँ एन का मान कितना हो गया, दो। और दो जब हो गया, जो स्मॉल ई निकल रही है, स्मॉल ई का मान निर्धारित है कितना है, एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अगर हमने इन दोनों का आपस में गुणा कर दिया तो सोलह दूनी बत्तीस, यह आपका मान आ गया तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अर्थात इस पर जो वस्तु पर जो आवेश था, आवेश कितना हो गया, तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ठीक है, माइनस उन्नीस कूलाम आवेश हो गया। अब इसमें एक चीज़ और पूछी थी, आवेश का मान। आवेश का मान तो आपका आ गया, लेकिन आवेश की प्रकृति कैसी होगी, तो आपको पता है, हमने बताया था जब किसी वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं तो उस पर धनात्मक आवेश आता है और इलेक्ट्रॉन पहुँचते हैं तो ऋणात्मक आवेश आता है। अर्थात इस वस्तु से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गए, अतः आवेश की प्रकृति धनात्मक होगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक हमें लगता है आपको सही तरह से क्लियर हो गया होगा, क्योंकि आवेश इस वस्तु से आवेश बाहर निकल रहे हैं, सॉरी इस वस्तु से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, इसलिए इस वस्तु पर आवेश का जो मान होगा वो कैसा होगा, धनात्मक होगा। ठीक है, इस वस्तु पर आवेश का मान धनात्मक होगा। चलो थोड़ा आगे चलते हैं, नई स्लाइड की तरफ चलते हैं। ये देखो यहाँ पर धनात्मक, ठीक है, नई स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब हम अब दूसरा जो पार्ट था आवेश का वो था ऋणात्मक आवेश। तो जैसा कि हमने पीछे बता रखा उसी को थोड़ा और आगे देखते हैं। जब किसी वस्तु पर, जब किसी वस्तु पर ऋणात्मक आवेश होता है, जब किसी वस्तु पर ऋणात्मक आवेश होता है तो उसका अर्थ है कि उस पर वस्तु पर, अर्थात उस वस्तु पर उतने ही इलेक्ट्रॉन आ गए हैं जितने कि उस पर आवेश उपस्थित है। जैसा कि पीछे मैंने बताया था कि किसी वस्तु पर अगर ऋणात्मक आवेश उपस्थित है तो उसका मतलब ये है कि उस वस्तु पर उतना ही कहीं, सॉरी, उस वस्तु पर उतने ही इलेक्ट्रॉन कहीं से आ गए हैं जितना कि उस वस्तु पर आवेश उपस्थित है। इसको सही तरह समझने के लिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। पिछली तरह हमने माना माना यदि किसी वस्तु पर दो इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं कहीं से, तो उस पर कितना आवेश उपस्थित होगा और आवेश की प्रकृति बताओ। उस पर कितना आवेश उपस्थित होगा और आवेश की प्रकृति बताओ, ये आपको बताना। चलो चलते हैं नई स्लाइड की तरफ। तो, तो हमने मान लिया, माना ए कोई वस्तु थी, ए कोई वस्तु थी, और इस वस्तु पर आवेश जो आ गया, सॉरी ए कोई वस्तु थी, इस पर दो इलेक्ट्रॉन का आवेश आ गया, तो ए प्लस टू ई बराबर, आपको पता है जब किसी वस्तु पर इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं अर्थात तो उस पर क्या आ जाता है, माइनस का आ जाता है, अर्थात दो इलेक्ट्रॉन जब इस पर आ गए, सॉरी यहाँ पर जो सी एल लिखा है, ये जो दो इलेक्ट्रॉन आ गए इसलिए इस पर क्या लग गया, माइनस का चिन्ह लग गया, तो ए प्लस सी एल इस, इस पर माइनस का चिन्ह लग गया, अर्थात दो इलेक्ट्रॉन सॉरी दो ऋणात्मक आवेश आ गया। हाँ ये जो ए लिख गया बेटा, ये जो सी एल ये हम पे गलत लिख गया, यहाँ पर ए होना चाहिए, क्योंकि ए प्लस टू ई बराबर ए की पावर टू ऋणायन, तो यहाँ क्या बन जाएगा, ए की पावर टू ऋणायन, क्योंकि इस वस्तु पर दो इलेक्ट्रॉन आए हैं इसलिए दो ऋण का आएगा। अगर पाँच इलेक्ट्रॉन आए होते तो पाँच ऋण का आता, और छः आए होते तो छः ऋण का आता। यहाँ तक क्लियर हुआ। अर्थात हम कह सकते हैं ये जो यहाँ पर है इसे हम थोड़ा साफ करके इसको सही से हम बना दें, यहाँ ए ए ए, ठीक है, ये आपका ए बन गया बेटा। अब आगे बात करते हैं, ये तो आपको यहाँ यहाँ तक समझ में आ गया हो, ये कोई वस्तु थी, इस पर दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो इस पर क्या बन गया, ए की पावर टू ऋणायन। अगर पाँच आए होते तो ये लगते ए की पावर पाँच ऋणायन, ठीक है, हाँ यहाँ के पाँच ऋणायन। चलो अब हम बात ये करते हैं कि जो आवेश जो निकाला था पीछे हमने, उसी की तरह हम अब हम इस पर आवेश की मात्रा निकालेंगे। और इस, इस प्रश्न भी आपको दोनों बातें बतानी है, आवेश की मात्रा और प्रकृति। तो आवेश हम कैसे निकालेंगे, जहाँ ई वैद्युत क्षेत्र, हाँ ये जो बेटा स्लाइड जो आ गई पिछली वाली स्लाइड है इसलिए यहाँ पर आ गई है, ठीक है, ये गलती से उधर वाली स्लाइड यहाँ पर आ गई, इस स्लाइड का यहाँ पर कोई मतलब नहीं था, ये वाली स्लाइड आ गई, हम इसको थोड़ा सा रफली कर देते हैं, ठीक है, इसके ऊपर हम कलर कलर कर दे रहे हैं जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, इसे आप ना समझना, ये स्लाइड पिछली वाली है जो आपके यहाँ पर आ गई है, ठीक है, वो वो पिछले चैप्टर। आगे हम बात करते हैं तो जो आवेश का जो मान है, आवेश हम कैसे निकालेंगे, आवेश Q बराबर N ही होता है, तो N का मतलब बेटा इस पर कितने इलेक्ट्रॉन आए, कितने इलेक्ट्रॉन गए, तो इस पर इलेक्ट्रॉन कितने आए, दो, तो यहाँ N का मान दो रख दिया। अब मुझे पता है यहाँ पर E इस दो आई और कितने E, E की वैल्यू आपकी निर्धारित है एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम, तो दोनों का हमने गुणा कर दिया, आंसर आ गया तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। यह आपका मान आ गया। अर्थात हम कह सकते हैं वस्तु पर आवेश का मान कितना होगा, तो आप बता सकते हैं वस्तु जो है उस पर आवेश का मान होगा एक तीन दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम का आवेश होगा। जब तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम का आवेश होगा तो अभी आपका पीछे वाले चैप्टर सॉरी इस प्रश्न में आपसे ये भी पूछा गया था आवेश का मान तथा प्रकृति बताइए, तो इस पर अभी आपने सॉल्व करके सिर्फ ये बताया आवेश का मान तो आ गया तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम, लेकिन आवेश की प्रकृति कैसी होगी, तो पता है वस्तु पर इलेक्ट्रॉन आए अर्थात आवेश का मान कैसा होगा, ऋणात्मक तो होगा माइनस तीन दशमलव दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम।
ठीक है, इसको याद रखना बस। अब यहाँ से दो बातें बिल्कुल क्लियर हो जाती कि यदि किसी वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो उस पर धनात्मक आवेश आएगा, और यदि किसी वस्तु पर इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे तो उस पर ऋणात्मक आवेश आएगा। यहाँ तक हमें लगता है संभवतः ये छोटी छोटी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। ठीक है, ये आपकी आगे चर्चा करेंगे। थोड़ा सा यहाँ से उनसे हमें तो नहीं लगता है कि आपको यहाँ तक कोई छोटी पूरी प्रॉब्लम होगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं ये जो आवेश होता है इसकी और मात्रक होते बेटा जो आपको न्यूमेरिकल में काम आएँगे, उनके बगैर न्यूमेरिकल सही नहीं होता है। तो बात करते हैं आवेश के अन्य मात्रक होते हैं। सबसे पहला हम बात करते हैं एक माइक्रोकूलाम। एक माइक्रोकूलाम बराबर होता है बेटा दस की पावर माइनस छः कूलाम। एक नैनो कूलाम बराबर होता है दस की पावर माइनस नौ कूलाम। एक एंगस्ट्रॉम कूलाम बराबर होता है दस की पावर माइनस दस कूलाम और एक पिको कूलाम बराबर होता है दस की पावर माइनस बारह कूलाम। इसके बाद एक और बच्चा बेटा, एक फर्मी कूलाम बराबर होता है दस की पावर माइनस पंद्रह कूलाम। वैसे ये जो मात्रक होते हैं बेटा, ये सॉरी, ये जो मापांक होते हैं, ये जो इनकी ये बहुत होते हैं, लेकिन जितने हमने इस जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं इतने आपने अगर देख लिए तो ये ये काम काम आएंगे न्यूमेरिकल। चलो एक बार फिर से रिवीजन करते हैं। एक माइक्रो कूलाम बराबर दस की पावर माइनस छः कूलाम, नैनो कूलाम दस की पावर माइनस नौ कूलाम, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की पावर माइनस दस कूलाम, एक पिको कूलाम बराबर दस की पावर माइनस बारह कूलाम और एक फर्मी कूलाम बराबर दस की पावर माइनस पंद्रह कूलाम। बस इतनी आपको याद रखें हैं, यही आपकी न्यूमेरिकल में काम आएंगे। ठीक है, बार बार न्यूमेरिकल में आते रहते। चलो चलते हैं न्यू स्लाइड की तरफ। ठीक है, अब हम अपने मेन जो हमारा टॉपिक था कूलाम साहब, तो कूलाम साहब ने जो बताया था उसके बारे में, हाँ हाँ जी ये कूलाम साहब हैं, ज़रा ध्यान से देखना, बहुत परेशान कर देंगे तुमको, कूलाम साहब कहते हैं इनको। ठीक है, अब तो आशीर्वाद में कूलाम का जो नियम है, तो कूलाम साहब ने जो बताया था कि जो वस्तुएं हैं, अर्थात कोई दो वस्तुएं हैं, उनके बीच में जो बल लगता है, अब वस्तुएं कैसी, आवेशित वस्तुएं हों, उनके बीच में जो बल लगता है उस बल के बारे में बताया था। तो बल के बारे में उन्होंने क्या परिभाषा दी, उन्होंने परिभाषा दी थी कि किन्हीं दो वस्तुओं के बिंदुओं, किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, बिंदु कैसे होने चाहिए, आवेशित, किन्हीं दो आवेशित बिंदुओं के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान उन दो बिंदुओं के बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है वह उनके आवेशों के गुणनफल के। हाँ, यहाँ पर जो दूरी लिख गया बेटा, यहाँ पर थोड़ा सा ये दूरी नहीं होता, यहाँ दूरी के वर्ग स्क्वायर नहीं छपने, प्रिंट नहीं हो पाया, कट गया किसी तरह से, हमने ले लिखा तो था कंप्यूटर से। ठीक है, उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, कोई दो वस्तुएं हैं बेटा, अगर अभी हम आपको सब क्लियर समझाएंगे, परेशान ना हो। थोड़ा सा यहाँ पर हम स्लाइड से थोड़े सा हम पेंसिल ले लें, पेंसिल ले करके यहाँ पर हम आवेश या सॉरी यहाँ पर हम स्क्वायर लगा दें, तो यहाँ पर कहाँ से लगा दें? यहाँ से दो बिंदुओं के बीच की दूरी के वर्ग, तो यहाँ हम दूरी के ऊपर लगा दें वर्ग, ठीक है। अभी सही का कलर नहीं आया सही से, ये रहा, ठीक है। वर्ग के यानी वर्ग मतलब स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती, हिंदी में भी लिख दे रहे हैं हम वर्ग, ठीक है। वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती और गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। अर्थात हम कह तो यहाँ से हमारी दो बातें क्लियर होती हैं, ठीक है। अब हम इस स्लाइड को थोड़ा सा नीचे कर दें और फिर आपको चित्र के माध्यम से समझाते हैं। तो चित्र के माध्यम से हम आपको समझाते हैं थोड़ा सा इसे। यहाँ तक तो हमें लगता है कि आपको सम-, समझ में आ गया होगा कि किन्हीं दो बिंदुओं के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान उन दो बिंदुओं के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती व उनके आवेशों के गुणनफलों के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। जो आवेश होंगे उनके अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। चलो आइए आइए हम देखते हैं एक चित्र के माध्यम से इसको हम देखते हैं, ठीक है। अभी हम थोड़ा सा न किधर सेलेक्ट कर लें, इधर से अभी स्लाइड नीचे से नहीं आ रही है, ठीक है। अच्छा हाँ स्लाइड तो आ जाएगी नीचे, हाँ टाइम लग रहा है, ठीक है। अच्छा जरा मैं ये बताऊँ, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बेटा। अच्छा आवेश भी समझ में आ गया होगा सही से, आवेश के पार्ट भी सही समझ में आ गए होंगे, क्योंकि जब तक आपको पीछे का सही समझ में नहीं आएगा बेटा तब तक आपको इस कूलाम से संबंधित बात नहीं समझ में आएगी, क्योंकि इसमें आपका कूलाम साहब है ये थोड़ा सा बहुत डीप, डीपली, डीपली भी कह सकते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा विस्तृत रूप भी कह सकते हैं, क्योंकि कूलाम जो है इसमें कूलाम का नियम, कूलाम की परिभाषा, कूलाम का डेरिवेशन, ठीक है, जैसे हम निगमन कहते हैं, इसमें एक आपका कांस्टेंट आएगा जिसे हम एप्सिलॉन बोलते हैं, एप्सिलॉन का मान, ठीक है। चलो आ, आते हैं चित्र आगे, अब हम चित्र के माध्यम समझाते हैं। ये जो एक चित्र जो बना है वो चित्र बना है बेटा, यहाँ पर दो आवेश हैं जिनमें दो जगह दिखाया है। एक बिंदु पर यहाँ मान लो बिंदु ए है, बिंदु ए पर जो आवेश है वहाँ पर आवेश का मान रखा है Q1, और दूसरे बिंदु जहाँ बी मान लो वहाँ पर जो आवेश है वहाँ पर आवेश का आवेश जो रखा है उसका मान है Q2। ये दोनों आवेश बेटा दूरी पर रखे हैं तो कुछ दूरी भी होगी, तो हम मान के चलते हैं माना इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी कितनी है, स्मॉल are, ठीक है। हम मान के चलते हैं माना इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी है स्मॉल are. अब इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी जब स्मॉल are है तो इनके मध्य एक बल लगेगा, उस बल का मान है कैपिटल एफ, कैपिटल एफ जो बल लगेगा।
अब कूलाम के नियम के अनुसार हमें पता है कि ये दो आवेश हैं तो आवेश जब होगा तो यहाँ पर आवेश जब हैं तो इनके बीच में जो बल लगेगा तो बल बेटा दो बातों पर निर्भर करेगा। एक जो दो आवेश लगे हैं उन आवेश की मात्रा पर निर्भर करता है, आवेश कितने होंगे, और दूसरा इस बात पर निर्भर करता है, ठीक है। चलो आते हैं आगे समझते हैं। परिभाषा के अनुसार मुझे पता है कि जो बल है, बल बल के बारे में, सॉरी बल के बारे में क्या बताया था नीचे देखो, क्या उनके आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती। तो हमें पता है बल कितना लग रहा है, कैपिटल एफ, और आवेश कितना है, Q one into Q two, तो दोनों का जो गुणा करोगे वो क्या बनेगा, Q one into Q two, ठीक है। थोड़ा सा हम स्लाइड ले लें कलर से, फिर आपको पेंसिल की तरह समझाते हैं, ठीक है, तो आपको सही तरह समझ में आएगा। अब एक तरफ रख दें थोड़ा सा, हम्म, एक तरफ, ठीक है। इधर कूलाम साहब को बंद कर दें, हवा खा रहे हैं क्योंकि थोड़ी सी सर्दी ना लग जाए कूलाम साहब को, हाँ क्योंकि विदेशी आदमी है, इंडिया वाले तो गर्मी सहन कर जाते हैं। <laughs> ठीक है, आगे चलो। तो सबसे पहला हमने क्या बताया कि जो बल एफ है वो हमने बल एफ मान लिया, आवेश का मान क्यू वन, दूसरे का मान, दूसरे आवेश का मान है क्यू टू, तो दोनों आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी कैपिटल एफ अनुक्रमानुपाती Q one into Q two, Q one into Q two. तो पहला आपका पहला समीकरण बन गया। हम ये भी कह सकते हैं समी इक्वेशन नंबर फर्स्ट भी डाल सकते हैं अगर आप चाहो तो अपनी तरफ से डाल सकते हैं। हमने तो समझाने की कोशिश की है, बाद बाकी तो आपका पीडीएफ पीडीएफ में आपको सब कुछ मिल जाएगा, नहीं तो आपकी बुक में मिल जाएगा, कॉपी भी लिखाई जाएगी, परेशान ना हो, ठीक है। फिर दोबारा क्या कहा उसने, इससे पहले का दूसरा स्टेप, पहला ही स्टेटमेंट जो था, ये जो बल होता है बेटा इनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इससे आपकी दूसरी स्लाइड बन गई कैपिटल एफ व्युत्क्रमानुपाती वन अपॉन आर स्क्वायर. अर्थात हम कह सकते हैं दो आवेशों के बीच की दूरी यदि बढ़ेगी तो आवेश का मान कम होगा, क्योंकि बेटा दो आवेश हैं, जितने पास में रखे होंगे उनके बीच उनके बीच उतना उतना ही अधिक बल लगेगा, और जितने ज़्यादा दूरी पर रखे होंगे उनके बीच में उतना ही कम बल लगेगा, ठीक है। यही तो व्युत्क्रमानुपाती का मतलब होता है, ठीक है। चलो तो हम बात करते हैं एफ। तो यहाँ से जब हमने ये व्युत्क्रमानुपाती का जो आपको चिन्ह दिख रहा होगा, व्युत्क्रमानुपाती का चिन्ह हटाया, दोनों को दोनों समीकरण को मिला करके मिला मिला मिलाया। इसके बाद हमने ये दोनों की चिन्ह हटा दिए, इसके बाद हमने कोई कांस्टेंट लगा दिया, तो कांस्टेंट यहाँ लगा दिया कैपिटल एफ बराबर one upon four pi epsilon zero into K Q one Q two बटे आर स्क्वायर, ठीक है, क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. अब आपको पता होगा बेटा, ये जो, अच्छा एक बात और बता रहे बेटा, यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, किसी किसी बुक में क्या है, यहाँ जो के दिया है, ये sorry one upon F four pi epsilon zero, यहाँ पर किसी किसी बुक में एफ बराबर एफ बराबर के दे देते हैं, एफ बराबर के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, किसी बुक में आपको one upon four pi epsilon, ठीक है। तो ये अलग अलग मान है, तो सारे कांस्टेंट जो हमने जो हमने रेड कलर से क्रॉस किया है, ये पूरा जो मान है बेटा, ये पूरा मान आपका क्या कहलाता है, ये पूरा मान आपका कहलाता है क्या, ये पूरा मान आपका कांस्टेंट कहलाता है, ठीक है। थोड़ा हम लिख नहीं पा रहे, माउस से ऐसे ही लिख पाता है, ठीक है, तो राइटिंग पर ध्यान ना देना ज़्यादा। तो ये कांस्टेंट जो आपका है, ये आपका पूरा कांस्टेंट कहलाता है, और आपको पता है जो कांस्टेंट होते हैं उनका मान निर्धारित होता है, तो ये पूरा ही आपका कांस्टेंट है। जिसमें फोर पाई तो कांस्टेंट आपको मालूम होगा मैथ से होता है, एप्सिलॉन जीरो इस PHYSICS से आया है, और के जो होता है ये भी एक कांस्टेंट अर्थात नियतांक की तरह कार्य करता है, अर्थात one upon four pi epsilon zero into के नियतांक है। कौन कौन से नियतांक है, आइए चले देखते हैं। जहाँ के एक नियतांक है जिसका, जहाँ के एक नियतांक है जिसका मान वायु या निर्वात के लिए एक होता है। आपको पता है ये जो के है, कैपिटल के लिखा था, ये जो के क्या होता है, ये बेटा पदार्थ का परावैद्युतांक होता है। जहाँ पर कोई वैद्युत क्षेत्र है वहाँ पर कोई पदार्थ होगा, तो पदार्थ माध्यम का जो परावैद्युतांक पदार्थ होता है उसका जो मान होता है वो के होता है, अर्थात के को बोलते हैं। के जो होता है के, के निर्धारित होता है तीन चीज़ों के लिए, के का मान एक होता है, के का मान एक से कम होता है, के का मान अनंत होता है। तो के का मान एक कब होता है, वायु या निर्वात के लिए के का मान एक होता है। और आगे चलते हैं, अभी पीछे आपने देखा था, और एप्सिलॉन जीरो और एप्सिलॉन जीरो निर्वात की वैद्युतशीलता व माध्यम की वैद्युतशीलता एप्सिलॉन और के माध्यम का परावैद्युतांक है। जैसा कि अभी हम आपको बता रहे थे, एप्सिलॉन जीरो जो है वो आपकी है निर्वात की वैद्युतशीलता, और एप्सिलॉन है जो इसे हम बोलते हैं माध्यम की वैद्युतशीलता, के होता है माध्यम का परावैद्युतांक यानी पदार्थ का परावैद्युतांक, ठीक है। यहाँ से एक बात और याद रखना बेटा, ये एप्सिलॉन जीरो को हम एप्सिलॉन नॉट भी पढ़ते हैं, ठीक है, एप्सिलॉन नॉट या एप्सिलॉन जीरो दोनों पढ़ते हैं। यहाँ से एक बात समझ लो थोड़ी सी, इस, इस PHYSICS के जो पूरा खंड है, विद्युत की बात कर रहा हूँ, चुंबक भी ऐसा ही मिलेगा आपको। विद्युत में जहां पर भी किसी भी राशि के नीचे नॉट लगाओ, जीरो लगाओ, उसे हम क्या पढ़ते हैं, नॉट. तो जीरो ये डिनोटेड करता है कि वो राशि वायु या निर्वात को डिनोटेड करती है। जैसे हमने लगा दिया एप्सिलॉन जीरो, तो ये हो गई वायु या निर्वात की वैद्युतशीलता। कोई भी राशि मान लो, मानो हमने मान लिया एफ मान लिया, तो एफ आपको पता है बल होता है, तो बल अगर मैं नॉर्मल लगा दिया तो वो बल हो गया, पता नहीं माध्यम का, माध्यम का बल हो गया। लेकिन यदि हमने कैपिटल एफ बनाया और उसके नीचे सफिक्स में हमने जीरो लगा दिया यानी कैपिटल एफ नॉट, तो उसका मतलब हो गया वायु या निर्वात का वैद्युत बल, वायु या निर्वात में वैद्युत बल, ठीक है। तो नॉट शब्द जीरो जो नीचे लगते हैं, नॉट ये डिनोटेड करता है कि वह राशि वायु या निर्वात को डिनोटेड करती है, ठीक है। किसी भी राशि के नीचे यदि नॉट लगा है तो उसका मतलब अधिकतर यही होता है, यहाँ विद्युत की बात कर रहा हूँ मैं, वायु या निर्वात के लिए, ठीक है। अब हमें संभवतः लगता है कि आप लोगों को ये बात सही समझ में आ गई होगी। चलते हैं नई स्लाइड की तरफ, ठीक है, सही समझ में आ गई, ठीक है।
तो एप्सिलॉन बराबर एप्सिलॉन ज़ीरो इंटू के, ठीक है, ये तो कोई मतलब नहीं है, अभी आगे बताएँगे, ठीक है। अब नई स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो नई स्लाइड की तरफ पता है मुझे, अभी हाल हमने बताया था, ये जो one upon four pi epsilon zero, one one upon four pi epsilon zero जो हमने आपको बताया था, ये आपका कांस्टेंट था। हाँ ठीक सही। तो कांस्टेंट जितने भी होते बेटा उनका मान निर्धारित होता है। कांस्टेंट का मतलब होता है मान, कांस्टेंट का मतलब ही होता है मान निर्धारित होना। तो कांस्टेंट जो है उसका मान निर्धारित है, तो कांस्टेंट का मान जो निर्धारित है वो कितना मान है, तो कांस्टेंट का मान निर्धारित है one upon four pi epsilon zero constant है, इसका मान होता है नौ गुणे दस की पावर नौ, ठीक है। इसके ही, इसकी ही सहायता से हम एप्सिलॉन not का मान निकालते हैं, जिसे हम, ठीक है, तो आइए हम निकालते हैं एप्सिलॉन ज़ीरो का मान निकालते हैं। तो एप्सिलॉन ज़ीरो का मान निकालते हैं, मुझे पता है जैसे कि परिभाषा से one upon four pi epsilon zero बराबर होता है नौ गुणे दस की पावर नौ। अगर हम इसे पलट दें बेटा दोनों को तो बन जाएगा, अगर इसे हम पलट दें तो क्या बन जाएगा, four pi epsilon zero, four pi epsilon zero बराबर, जब हम one upon four pi epsilon zero पलटेंगे तो फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो ऊपर पहुंच गया। ये जो बेटा बराबर के इधर लिखा था नौ गुणा दस की पावर नौ, तो ये जब एक के बटे में आ गया तो ये हो गया फोर पाई एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर एक बटे नौ गुणे दस की पावर नौ, ठीक है, यहाँ से बन गया। लेकिन हमें मान किसका निकालना है, हमें मान निकालना है एप्सिलॉन ज़ीरो का। तो एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर इसका हमने भाग दे दिया, एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर आठ दशमलव आठ पाँच गुणा दस की पावर माइनस बारह कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, ठीक है। क्या होता है नौ point four pi epsilon zero coulomb square प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर। ये कैसे आता है देखो, थोड़ा सॉल्व करना है, हमने स्लाइड में पूरा नहीं दिखा तो थोड़ा सा देखते हैं, थोड़ा थोड़ा हम आपको समझाने की कोशिश करता हूँ मार्कर के। देखो जैसे कि एप्सिलॉन ज़ीरो का मान आपको यहाँ से निकालना है, ठीक है, तो एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर ये जो यहाँ मान है एक बटे, ठीक है, उधर वन अपॉन एक बटे नौ गुणा दस की नौ था, एक बटे ये जो फोर पाई उधर पहुंच जाएगा बेटा, जो एप्सिलॉन एफ एप्सिलॉन not के गुणांक में जो था वो उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो ये उधर जाएगा तो बन गया four pi epsilon, four pi epsilon फिर इंटू इसके बाद इधर कितना लिखा था नौ गुणे पावर कितनी है बेटा दस की पावर, ठीक है, पावर कितनी है दस की पावर, दस की पावर में आपकी जो पावर दी है, ठीक है। अब मुझे पता है दस की पावर की बात कर रही है तो निगेटिव नहीं सॉरी पॉजिटिव पावर होगी, नीचे ही लिखा है। अब नौ चौको छत्तीस, तो नौ का गुणा चार में करेंगे कितना हो जाएगा नौ चौको छत्तीस। थोड़ा ध्यान से देखना, राइटिंग थोड़ी सी नहीं बनेगी माउस से, माउस से ऐसे ही लिख पाता बेटा। तो ये हमने लिखा है छत्तीस छत्तीस और पाई का मान कितना रख दिया बाईस बटे सात, तो बाईस आ गया नीचे, सात कहाँ पहुँच गया ऊपर पहुँच गया, इंटू, फिर हमने इंटू लगाया। ये जो दस की पावर नौ है ये जब ऊपर जाएंगी तो कितनी बन जाएंगी दस की पावर माइनस की नौ, ठीक है, दस की पावर माइनस की नौ बन जाएंगी। अब हम क्या करेंगे, एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर निकालेंगे तो इसको एक गुणे सात करेंगे तो ऊपर सात हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, छत्तीस गुणे बाईस हो जाएगा, नीचे कितना छत्तीस गुणे बाईस हो जाएगा बेटा। जब इसका हम गुणा करके और यहाँ पर लिखेंगे जो भी आपका मान आएगा उसका जब ऊपर हम भाग दे देंगे तो ये जो आपका मान निकल के आता है ये आ जाएगा, ठीक है। इतना तो आप लोग सॉल्व कर ही सकते हैं। यानी ऊपर बन जाएगा बेटा सात बटे छत्तीस गुणे बाईस गुणे दस की पावर माइनस नौ, जब भाग देंगे तो आपका मान आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 आठ आठ पाँच गुणे दस की पावर माइनस नौ को आठ करके कुछ आएगा, पावर घटा देंगे तो फाइनल आंसर निकलेगा एप्सिलॉन जीरो का मान आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की पावर माइनस बारह कूलम इसका न्यूटन, ठीक है, न्यूटन टू मीटर स्क्वायर, ठीक है। चलो आओ अब आते हैं नई स्लाइड की तरफ, ठीक है। बस आज के सेक्शन में, सॉरी आज आज के इस वीडियो में इतना ही है। हमें लगता है ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा, फिर आपको समझने में दिक्कत होगी क्योंकि पहला वीडियो है। धन्यवाद। आगे अगले वीडियो में पढ़ेंगे। पीडीएफ एवं नोट्स वीडियो के नीचे दिए गए हैं, सॉरी यहाँ पर जो भी लिखा है दिए गए हैं, अर्थात वीडियो के नीचे आपको एक पीडीएफ मिलेगी जिससे जो भी हमने इसमें पढ़ाया है उसमें आपका लिखा होगा, और एक आपको पीडीएफ मिलेगी जिसमें आपके छोटे-छोटे जो आपके न्यूमेरिकल टाइप के प्रश्न बनेंगे उनको आप सॉल्व करेंगे, प्रयास करेंगे, फिर हम अगले वीडियो में उनको समझाएंगे जो नहीं आएंगे, ठीक है, प्रॉब्लम होगी, ठीक है। किस वो आपकी वीडियो कौन-कौन से हो सकते हैं, वो आपकी वीडियो हो सकते हैं जो हमने पीछे नहीं पढ़ाया था बेटा आपको, जैसे ये आवेश पर पहुँच, ठीक है। चलो आवेश पर चलते हैं। तो आवेश पर हमने आपको पढ़ाया होगा क्यू बराबर एन ई करके पढ़ाया था, क्यू बराबर एन ई, वहाँ पर एन इलेक्ट्रॉन संख्या, क्यू उस पर आवेश होता है। तो ऐसे ही छोटे छोटे सवाल होंगे, कोई वस्तु है उस पर इतना आवेश उपस्थित है, ठीक है, उस वस्तु पर इतना आवेश उपस्थित है और उस वस्तु से कितना आवेश बाहर निकल जाए, सॉरी इतने इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं उस पर कितना आवेश होगा। तो जैसे कि हमने क्या बताया फार्मूला बेटा, क्यू बराबर एन ई, ठीक है, क्यू बराबर एन ई जो आपका फार्मूला है इसी पर आधारित आपको प्रश्न पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है, पढ़ने को मिलेंगे। थोड़ा सा आपको कूलाम से संबंधित, ठीक है, ये आपको पढ़ने को मिलेंगे। कूलाम से संबंधित जो हमने फार्मूला बताया था फाइनल वाला फार्मूला कूलाम वाले में, वो आपको पढ़ने को मिल सकता है, ठीक है। तो कूलाम वाले चैप्टर से फार्मूला आपको वहाँ से पढ़ने को मिल सकता है। पढ़ने क्या उसी पर, सॉरी पढ़ने पढ़ तो आप चुके हैं, उसमें से एक दो न्यूमेरिकल हो सकते हैं जो कूलाम से लगाने पड़ेंगे, बिल्कुल सिंपल होंगे। एफ बराबर one upon four pi epsilon zero Q one Q two बटे आर स्क्वायर फार्मूला लगाना है, और one upon four pi epsilon zero का मान पता है कितना रखना, नौ गुणा दस की पावर नौ, ठीक है। गुड बाय। इसी के साथ ही अब ये वीडियो समाप्त करने जा रहा हूँ। आप लोगों से अनुरोध है घर पर रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें, स्टडी को बंद ना करें। हमें तो आप लोग जानते ही होंगे, खुश रहें, खुशहाल रहें। इस वीडियो में जो भी कमी होंगी अगले वीडियो में वो कमी नहीं होंगी, ठीक है। और जो भी आपकी राय हो इस वीडियो से संबंधित वो आपकी हमें।